bhool jana साइंटिफिकली तो एक बीमारी है और बीमार होना या बीमारी के साथ जीना शायद ही कोई व्यक्ति चाहता होगा। लेकिन इस भूलने की बीमारी के अगर सामाजिक, राजनैतिक और व्यक्तिगत पहलू देखें तो यह बीमारी ना होकर जड़ी बूटी है, जिसकी खोज कलयुग के शैशव काल में ही कर ली गई थी। कल मैं अपने नेट बैंकिंग का आईडी पासवर्ड भूल गया। मुझे खुद पर बड़ा क्रोध आ रहा था। काश बड़े बूढ़ों का कहना मानकर चार बादाम ज़्यादा ही खा लिए होते तो ये दिन देखने न पड़ते। मैं इसी उपापोह में बैठा सोच ही रहा था, तभी मेरी नज़र फॉरगेट पासवर्ड वाले ऑप्शन पर पड़ी। अब मुझे खुद पर थोड़ा कम गुस्सा आ रहा था। इस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को बनाने वाले के साथ भी पक्का इस भूलने की बीमारी का पाला पड़ा होगा, या फिर ये कहें कि 90 प्रतिशत लोग अपना पासवर्ड शायद भूल ही जाते होंगे। इसलिए इस बटन की उपयोगिता सबसे ज़्यादा है। अक्सर मैं दूसरों का ही नहीं, अपना जन्मदिन भी भूल जाता हूँ। वो तो भला हो फेसबुक का, जो मेरा जन्मदिन मुझे ही याद दिला देता है, और तो और भारत सरकार, एलआईसी और बैंक वाले भी मुझे मैसेज भेज ही देते हैं। मेरी धर्मपत्नी भी अक्सर दाल में नमक डालना भूल जाती है। अगर गलती से भी आपने उसे याद दिलाया तो वह बड़ी सफ़ाई से यह कहकर इस बीमारी से बच जाती है कि अपना ब्लड प्रेशर देखा है, मैंने जानबूझकर नमक कम डाला है। बचपन में भूलने की बीमारी का इलाज बहुत महँगा पड़ता था। अब आप ही बताइए, अगर आपके पिता का नाम विक्रम है और आपका आदित्य, तो उसे हम विक्रम और आदित्य लिखेंगे ना? विक्रम प्रथम, विक्रम द्वितीय लिखेंगे। ऐसा लगता है जैसे किसी मूवी का अगला पार्ट बना रहे हो। लुई तेरहवा, लुई चौदहवा, लुई पंद्रहवा और ना जाने कितने लुई और ना जाने कितने ही वर्जन इतिहासकारों ने दर्ज किए हैं। अब इसमें हमारी याददाश्त की क्या गलती, और यहीं से बीमारी की शुरुआत हो जाती है। पढ़ाई में भूलना आम बात है, लेकिन कुछ महान व्यक्ति टेलीविज़न देखते देखते हाथ में रखा निवाला मुँह में डालना भी भूल जाते हैं। जिनका जीवन उधार की पटरी पर दौड़ता है, इस बीमारी के सारे सिम्टम आपको इनमें देखने को मिल जाएँगे। जैसा कि कहा ही जाता है, समय सभी मर्ज की दवा है। ये बात इन पर सौ प्रतिशत लागू होती है। आप इन्हें चाहे कितनी बार भी याद दिलाए, स्वयं ब्रह्मा भी अच्छी स्मृति का वरदान दे दे, कुछ ही देर में ये ब्रह्मा जी को भी पहचानने से इनकार कर देंगे। फिर पैसा तो हाथ का मैल है। आलम तो यह है कि उधार देने वाला केस को अपनी अदालत में इतना लंबा खींचता है कि उधार देने वाला खुद को इस बात से तसल्ली देने लगता है कि होगा कोई पिछले जन्म का कर्ज जो इस जन्म में चुकाना पड़ रहा है। कुछ लोग तो सदमा फ़िल्म के कमल हासन भी बन जाते हैं।
जहाँ प्रकृति हमसे हमारे बचपन के कुछ वर्षों की स्मृति हटा देती है, वहीं पीढ़ी दर पीढ़ी मनुष्य जाति ने एक ऐसा अदृश्य अस्त्र bhool jana बना लिया है जिसका तोड़ किसी वैज्ञानिक के पास भी नहीं है। अगर इसे वैश्विक वरदान कहा जाए तो कोई अतिशयोक्ति ना होगी।